हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो NEET 2021 स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है, जो भी counselling के अंदर पार्टिसिपेट करने वाले हैं। तो गाइज़ अब आपकी counselling स्टार्ट होने वाली है, ठीक है। MCC All India Quota की counselling कंडक्ट करवाएगा और स्टेट जो है वो स्टेट कोटा जो 85 परसेंट रिजर्वेशन है उसके counselling कंडक्ट करवाएगा, ये nta ने क्लियरली बोल दिया है, ठीक है। अब बात आती है कि counselling जो प्रोसीजर है वो कब से स्टार्ट होगा। तो गाइज counselling प्रोसीजर के लिए सबसे पहले एक Official notice जारी होगा जो किसी भी टाइम हो सकता है, क्योंकि आप सभी को पता है एकेडमिक सेशन काफ़ी ज़्यादा डिले हो रहा है और एकेडमिक सेशन डिले होने से काफ़ी जो स्टूडेंट्स हैं उनका लॉस हो रहा है। तो बहुत जल्द जो counselling प्रोसेस है वो स्टार्ट किया जाएगा ताकि फटाफट आपको जो कॉलेज है वो अलॉट कर दिया जाए। तो सबसे पहले गाइज अगर आपने डॉक्यूमेंट तैयार नहीं करवाए हैं तो सबसे पहला काम है डॉक्यूमेंट तैयार करवा लीजिएगा, क्योंकि फिर आपको टाइम नहीं मिलेगा। अब बात आती है राउंड वाइज cut off की counselling के अंदर और categorywise एग्जैक्ट डेटा क्या है। तो गाइस आज मैं इस वीडियो में आपको राउंड वाइज cut off बताने वाली हूँ कि कितने मार्क्स तक, कितने रैंक तक स्टूडेंट्स का किस राउंड में क्लियर हो सकता है और जो कॉलेज है वो अलॉट हो सकता है, किस कैटेगरी का डेटा क्या है। तो गाइस मैं सबसे पहले आपको ये बोलूँगी, आप सबसे पहले Official डेटा उठाइए। अब Official डेटा आप कहाँ से उठाएंगे? जो 2020 का रिज़ल्ट रहा है, ठीक है, वो एक्चुअल में 2021 से कुछ सिमिलरिटी रखता है, जो थोड़ा बहुत ही डिफरेंस है। तो उस सिमिलरिटी के कारण आपको ये पता चल जाएगा जब आप 2021 का अलॉटमेंट लिस्ट आप देखेंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि कितने रैंक तक के स्टूडेंट का किस राउंड में सिलेक्शन हुआ है और उनका किस टाइप का कॉलेज मिला है, ठीक है, गवर्नमेंट मिला है, सेमी गवर्नमेंट मिला है, प्राइवेट मिला है, किस टाइप का कॉलेज मिला है, वो पूरा आपको क्लियरली क्लियरली पता चल जाएगा। तो सबसे पहले तो गाइज मैं आपको ये बताऊंगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पेजेस है, मैं आपको दिखा दूंगी लिस्ट, हाँ, लेकिन आ, आप ऑफिशियल वेबसाइट से अगर आपको पूरी लिस्ट ही चाहिए तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे और वहाँ से उसको डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है, या फिर मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस सबसे पहले ये पूरा इन्फॉर्मेशन देने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको counselling, एडमिशन प्रोसेस और Official notice से रिलेटेड की पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे, क्योंकि इस चैनल के थ्रू छोटी सी भी इंफॉर्मेशन होगी वो भी आपको मिलेगी नीट की, ठीक है गाइस। तो अब हम चलते हैं जो 2020 का ऑफिशियल डेटा है कि किस राउंड में किस रैंक तक स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है, किस कैटेगरी तक हुआ है। तो देखिए तो गाइज़ ये देखिए मैंने लिस्ट उठाई है, पूरा ऑफिशियल डेटा है, कुछ भी बनाया हुआ नहीं है, ठीक है। टोटल एडमिटेड एमबीबीएस और बीडीएस दोनों ही कोर्सेज के लिए है कैंडिडेट्स इन यूजी 2020 counselling. अब आपके काम की चीज़ क्या है, ऑल इंडिया रैंक यहाँ स्टूडेंट्स का दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर कैटेगरी दी गई है, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको ये हेल्प मिल जाएगी किस रैंक तक किस कैटेगरी में सिलेक्शन होता है, ठीक है। यहाँ पर कोर्स दिया है कि इन स्टूडेंट्स को एमबीबीएस कोर्स अलॉट हुआ है या बीडीएस कोर्स अलॉट हुआ है। और गाइज यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट चीज़ है आप लोगों के लिए, एडमिटेड राउंड कि इनका कौन से राउंड में सिलेक्शन हुआ है। जैसे वन वन लिखा हुआ है, इसका मतलब इनका फर्स्ट राउंड में इनको कॉलेज अलॉट हो गया, ठीक है। अब ये टोटल मिलाकर एक हज़ार अड़सठ पेजेस है। तो गाइज एक हज़ार अड़सठ पेजेस तो मैं आपको पूरा नहीं बता पाऊँगी, ठीक है, तो आपको खुद से ही एनालिसिस करना है। अब देखिए जैसे मैं पेज नंबर थ्री पर हूँ, तो सबसे पहले यहाँ आप देखेंगे राउंड वन, राउंड वन में सिलेक्शन हुआ है। अब लास्ट में सेकंड लास्ट राउंड टू में इनको इनका सिलेक्शन हुआ है, जबकि इनका one eighty eighty, one eighty eighty rank था, ठीक है। अब इनको जो कॉलेज चाहिए था वो कॉलेज इनको फर्स्ट राउंड में नहीं मिल पाया होगा, जिस वजह से उन्होंने सेकंड राउंड में उनको ये कॉलेज मिला है, ठीक है। अब देखिए अनरिजर्व कैटेगरी से है आप, इसका भी ध्यान आपको रखना है, तो आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं ये पूरा ध्यान रखिएगा। अब गाइज काफ़ी बार आपने ऐसे देखा होगा कि जैसे कम रैंक वाले स्टूडेंट को अच्छा कॉलेज, जैसे एम्स का एग्जांपल ले लेती हूँ क्योंकि सबसे ज़्यादा जो मेरिट लिस्ट जो जाती है वो फर्स्ट जो प्रेफरेंस होती है वो एम्स दिल्ली ही होती है। तो गैस जैसे मान लिया जाए काफ़ी बार ऐसा होता है कि रैंक जिसका कम होता है उसको एम्स नहीं मिला, लेकिन जिसका रैंक हाई चला जाता है उसको जो है एम्स मिल जाता है। तो ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? तो गैस ये पॉसिबल हो सकता है क्योंकि जैसे राउंड वन के counselling में आपने पार्टिसिपेट किया, अब आपको वो कॉलेज पर्टिकुलर जो कॉलेज है वो अलॉट नहीं हुआ। उसके बाद क्या होता है, जब राउंड टू की counselling होती है तो जो स्टूडेंट्स, काफ़ी स्टूडेंट ऐसे होते हैं किसी भी रीज़न की वजह से वो एडमिशन नहीं लेते हैं, तो वो सीट वैकेंट रह जाती है। तो जो वैकेंट सीट होती है वो राउंड टू में ऐड कर दी जाती है। तो राउंड टू की counselling में जो स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर लेते हैं उनको वो बेनिफिट मिल जाता है। तो काफ़ी बार आपने देखा होगा इतने कम रैंक वाले स्टूडेंट का एडमिशन इसमें नहीं हुआ लेकिन ज़्यादा रैंक वाले का हो गया, तो वहाँ पर ये रीज़न होता है, ठीक है। अब देखिए गाइस ये पूरा आपका एक हज़ार अड़सठ पेजेस है, तो ऑफिशियल वेबसाइट से डेटा उठाइए, चेक कीजिए या फिर नीचे से आप चेक कीजिएगा, ठीक है। फिर भी अगर आपको कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको इन्फॉर्मेशन या फिर आप अप टू डेट रहे, ठीक है गाइज। जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.